नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो का टॉपिक जो है वो है ब्रिटिश इंडिया के सिल्वर कॉइन्स। आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों के पास ब्रिटिश इंडिया के सिल्वर कॉइन्स है, चाहे वो किंग जॉर्ज के हो या किंग एडवर्ड के, विलियम के या विक्टोरिया के। ब्रिटिश इंडिया में अलग अलग किंग्स हुए हैं जिनके अलग अलग पीरियड में कॉइन्स यहाँ पर सर्कुलेशन में आए थे। अभी करंट की बात करें तो ब्रिटिश इंडिया के सिक्कों में काफ़ी ज़्यादा फेक वैरायटीज देखने को मिल रही है। तो आइडेंटिफाई करना हो जाता है जो नए कॉइन कलेक्टर है उनके लिए कि ब्रिटिश इंडिया का असली सिक्का कौन सा है और नकली सिक्का कौन सा है। जो कॉइन कलेक्टर है, जो सिक्कों का जानकार है, उनको तो पता होता है क्या असली सिक्का कौन सा है, नकली कौन सा है। वो देखते ही सिक्के को पता लगा लेते हैं कि नकली है या असली है, क्योंकि ओरिजिनल सिक्के की इमेज उनके माइंड में छपी होती है, उनको सारी चीज़ें पता होती है कि क्या क्या चीज़ देखनी होती है। अगर क्वीन विक्टोरिया का या किंग जॉर्ज का ऐसा सिक्का है तो उसकी पोशाक किस तरह की होगी, डिजाइनिंग किस तरह की होगी, पोर्ट्रेट का साइज कितना होगा, और ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है इंग्लिश में जॉर्ज किंग एम्परर, पूरा डायामीटर, पूरी थिकनेस, पूरी डिजाइनिंग और पूरी डाई उनके माइंड में छपी होती है जो कॉइन कलेक्टर होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है ओरिजिनल सिक्का किस तरह का दिखता है। अब मैं दिल्ली कॉइन एग्जीबिशन में गया था, वहां पर कुछ नकली सिक्के मिले कॉइन कलेक्टर के पास, उन्होंने मुझे दिखाए। वो सिर्फ दिखाने लाए थे मुझे कि सर ये बताइए सिक्के ओरिजिनल है या नकली है। तो डुप्लीकेट सिक्के भी आते हैं, लेकिन चांदी के ही होते हैं वो, लेकिन उसमें कुछ परसेंट चांदी होता है। इनकी अगर बात करें तो इनको प्योर सिल्वर के सिक्के कहा जाता है, क्योंकि इनमें 91% के आसपास सिल्वर होता है। अब पुराने चांदी के सिक्के हैं तो पुराने चांदी तो खैर आज के मुकाबले देखा जाए तो अच्छी होती है, उसमें चमक होती है, उसमें थोड़ा सा देखे जाए देखा जाए तो आज के मुकाबले मतलब थोड़ी सी बेटर होती है पुराने सिल्वर की अगर बात करें तो। अब स्क्रीन पर ये जो कुछ सिक्के आप देख रहे हैं, ये है ब्रिटिश इंडिया के कुछ फेक सिक्के। क्वीन विक्टोरिया के जो सिक्का आप देख रहे हैं 1901 का, ये एक नकली सिक्का है, क्योंकि क्वीन विक्टोरिया के ऐसे सिक्के नहीं आए थे। अगर क्वीन विक्टोरिया के सिक्कों की बात करें, हालांकि ये सिक्का मेरे पास डल कंडीशन में है, इससे बेटर कंडीशन के सिक्के मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ वीडियो में। तो स्क्रीन पर ये देखिए आप, ये एक ओरिजिनल सिक्का है और साइड में अगर आप देखेंगे तो ये डुप्लीकेट सिक्का है। फ्लावरिंग में, डिजाइनिंग में और पीछे जो क्वीन विक्टोरिया के पोर्ट्रेट है और जो ताज पहना हुआ है या विक्टोरिया एम्परर जो लिखा हुआ है, ये बिल्कुल डिफरेंट है ओरिजिनल और फेक सिक्के में। तो और भी अलग अलग सिक्के वहां पर देखने को मिले कलेक्टर्स के पास मुझे।
बहुत सारे ऐसे अलग अलग सिक्के थे जिसमें किंग जॉर्ज के सिक्के थे 1901, 1918 और 1911 का सिक्का भी दोस्तों मुझे देखने को मिला। स्क्रीन पर ये जो सिक्का आप देख रहे हैं 1911 का, मैंने आपको बताया था कि आप ब्रिटिश इंडिया का 1911 का सिक्का थोड़ा सा महँगा है। बाकी सिक्कों के मुकाबले उसकी प्राइस ज़्यादा होती है, उसमें एक पिग वैरायटी भी आती है जिसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है। तो मैंने आपको बताया था कि जो भी पॉपुलर सिक्के होते हैं, जो भी महँगे सिक्के होते हैं, उनकी फॉर्जरी, उनकी फेक वैरायटी ज़्यादा बनाई जाती है। तो 1911 का सिक्का है किंग जॉर्ज का, स्क्रीन पर ये जो आप देख रहे हैं ये एक नकली सिक्का है। अगर आप ध्यान से सिक्के की फोटो देखेंगे और कंपैरिजन करेंगे ओरिजिनल सिक्के से तो ये एक नकली सिक्का है। तो वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि आप ब्रिटिश इंडिया के सिक्के आप थोड़ा सा ध्यान से खरीदें, क्योंकि कुछ सिक्कों में इतनी ज़्यादा बारीकी है, जैसे कि ये सिक्का आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, तो जो नए कॉइन कलेक्टर वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएँगे, वो ओरिजिनल समझ के इसको ले लेंगे। लेकिन जो सिक्के के जानकार हैं एक बार आप उनको दिखाइए। ब्रिटिश इंडिया के सिक्के ऐसे बिल्कुल ही आंख बंद करके लापरवाही से ना खरीदे अगर आप कॉइन कलेक्शन करते हैं तो, क्योंकि ब्रिटिश इंडिया में क्वीन विक्टोरिया में, किंग जॉर्ज में, एडवर्ड में फेक वैरायटी सिक्कों की ज़्यादा आती है। तो निवेदन है आपसे, अगर आप कॉइन कलेक्टर हैं या कॉइन कलेक्शन अभी आपने स्टार्ट किया है तो ध्यान से खरीदे ब्रिटिश इंडिया के सिक्के, क्योंकि उनमें फेक वैरायटी काफ़ी ज़्यादा आ रही है। कॉइन कलेक्टर को किसी को दिखा ले कि ये सिक्के खरीदने हैं मुझे, क्या ये ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है, तो ये सारी चीज़ें आप अच्छे समझ लें। अगर ये जानकारी या इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उस बेल को भी दबा देना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की इस वीडियो को दोस्तों मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।